सो हलो दोस्तों कैसे आप सभी मुझे पता है सीटी का आपने जब अप्लिकेशन फॉर्म बारा उसके बाद बहुत सारे बच्चों का गड़बडी में मिस्ट्रिक हो गया था तो अब फिर से रेजर्सकेशन फॉर्म फिर से आ चुका है एडिट करने का उप्शन आ चुका है आपको पता होगा अगर अगर अच्छे से देखो अच्छे से देखने का तब एडिट करने जाओ पहले ही गरबड़ी कुछ भी मत करो ओके सो दोस्तों मैंने तो जो वादा किया तो पूरा करने आ गया हूँ आप भी अगर आपको आपको पीजेसर का वीडियो अच्छा ल करना है अगर आपको आडिट करना है तो क्या करना सब से पहला स्टेप यह है कि is ordered registration आईडी पे क्लिक्न करो दियां से क्या किया कर रहे हूं स्टेट बूर्ट पे तो सीट तंबर मुझे लेना है वो ए थ्री 9261 लेना है इनकी मदर का नाम है तुलसी तो डाल दिया देखो यह चीज़ इदम प्यार से देन ओके कर दो डन फिर इसके बाद यह सब रीट करना है तो रीट कर लो किया अब दोस्तों यह देखो यह आ गया है आपको अगर आपने देखा कि आपका सब कुछ सही है आपका सब कुछ सही है तो कुछ भी मत करो कुछ भी मत करो लॉगाउट कर दो बन आपको अगर आप आपको कुछ तो एडिट करना पड़ेगा एडिट करना होगा करना पड़ेगा जरूरी नहीं जब करना होगा तो इडिट करना है तो अब यहां अप्लिकेशन फॉर्म पर क्लिक करो क्लिक किया यहां लिखो यह इस पर क्लिक करो I want to unlock my application form unlocked किया अनलाइट पर क्लिक करो को के दोस्तों चुप्चप क्या करो यहां कुछ भी नहीं करना यहां कुछ भी नीचे वोकिक निए करना फिर से बता रुद कुछ भी लोकी नहीं करना है ओके तब करना जब आपका correct है आपको edit करना है मैंने फिट से बताया application unlock पे click करने का आपने unlock किया यह application form आया then यहां कुछ भी नहीं करना है फिट से बता और यहां okay और इस पे कुछ नहीं करना है इसको बैस चुप चुप log out कर दो log out कर दिया फिर से वही काम करना है forgot registration state board seat number कौन से seat number मैंने लिया है मैं देख लूँ 61 वाला ओके जिनके mother का नाम है तुलसी ओके देन ओके किया यह देखो आ गया edit का option ने आ गया yes so दोस्तों मैं फिर से बता रहा हूँ इसमें जो जो चीज आपको edit आ रहा है वही आप edit कर सकते हो अगर जो edit का option जो चीज आप edit नहीं कर सकते हो उसको आप edit कहां से करना आप आपके मन में question आप तो आपको उसके लिए school जाना पड़ेग अगर चीज यही और यहां चीज जी मीडियू तो आपको फिर सेटने इसमें इसमें इमेल डि नहीं दाला है तो अगर जिसका, किसका यह बाई, किसका यह बाई, मुर्लीदर, मुर्लीदर, आप देख लो, आप email id इसमें डाल देना, email id डाल देना, email id आप इसमें add करके, add करके save, और next कर दो, देखो आ गया, okay, आप आपको confirm हो गया, then okay, confirm application form, okay, so हो गया, आपका यह इसी तरह से तो करना है, क्या इसके अंदर hard है, and then चुप चाप log out कर दो, और इस तरह से आपको CT का 11th standard में admission के लिए, जो CT का application form है, वो इस तरह से भर रहा है, so दोस्तो, आपको पूरा वीडियो बहुत पसंद आयागा, मुझे इसा लग रहा है, मैंने पूरा एक एक चीज़ बताया, आपको unlock कैसे करना, वीडियो को अगर प्यारी कीज़ दे देखो तो सब समझ मैंगा, कि कितने बार मैंने log out किया, कैसे किया, पीछे करके देखो एक बार, और अगर आपको अभी भी भी नहीं समझ में आ रहा है, तो आप load thread पे एक number चल रहा है, उस पे call करो, और call करो, या WhatsApp पे WhatsApp पे message करो, हमारी team आपका help करेगी, हमारी team आपका पूरा help करेगी, बस message डाल के रखो, हम edit कर के देगे तो thank you so much guys, यतना प्यार और support दिखाने के लिए, इसलिए हमारा भी support आपके लिए बना हुआ है, bye bye, take care, अपना ध्यान रखो दोस्तो, जैहिन दोस्तो